कोई भी मुसलमान भाई रहता था ना, उस दिन उठकर ताली बजाता था पार्लियामेंट में, चलो यार कुछ कोई तो आए हमारे मुसलमान स्त्रियों के लिए मदद पे ठहरने के लिए, वो भी नहीं कर पाए आप। आप उसका विरोध करें। जो सही पे आंसू गिराने के रहता ना मुसलमान और औरत, वहां पे आप ठहरते नहीं। अभी burqa का फायदा उठाना चाह रहे हैं आप, क्या करोगे burqa का फायदा उठाकर? रिगिंग करवाओगे आप, बोगस वोटिंग डलवाओगे आप? सबसे पहले बात तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि बीजेपी दिल्ली अगर एक दरख्वास्त चुनाव आयोजन को दी है तो कौन सी इतनी बड़ी गलती की है? ये चुनाव आयोजन जैसे इंस्टीट्यूशंस होते ही हमारे जैसे लोगों से अपना विनती पत्र लेने के लेने के लिए कि हम क्या मांग रहे हैं, अगर उसमें जितना हो सके करने के लिए उनसे। अभी क्या हम लोग पुलिस के पास जाना भी बंद कर दिए, चुनाव आयोजना के पास भी आने का जाना बंद कर दे, हाँ तो फिर क्या करें ये लोग? अपने मनमानी से गुंडा भी जाते रहेंगे रोड के ऊपर और पुलिस उनको अरेस्ट तक नहीं करेगी। लेकिन हम बड़ी विनम्रता से एक विनती पत्र लेकर हम चुनाव आयोजना तक भी नहीं जाए। भाई हम क्या इतनी बड़ी बात पूछ रहे हैं, हम यही पूछ रहे हैं कि जो जो लोग मतदान देने आते हैं दिल्ली में, कृपया करके उनका फेस आईडी कार्ड से, और वो भी फीमेल पुलिस ऑफिसर को तैनात कर कर चेक करवा दीजिए। इतनी बड़ी गलती है ये। तो मैं पूछती हूँ असदुद्दीन, आप कहाँ चले गए थे जब औरतें ट्रिपल तलाक के मुद्दे के वजह से दलदल में रहकर इतनी ज्यादतियां हो रहा था उनके ऊपर? वो एकमात्र मोदी भाई थे हमारा प्रधानमंत्री जो उसको निकाल के उखाड़ के फेंके। अगर आपके जगह कोई भी मुसलमान भाई रहता था ना, उस दिन उठकर ताली बजाता था पार्लियामेंट में, चलो यार कुछ कोई तो आए हमारे मुसलमान स्त्रियों के लिए मदद पे ठहरने के लिए, वो भी नहीं कर पाए आप। आप उसका विरोध करें। जो सही पे आंसू गिराने के रहता ना मुसलमान और औरत, वहां पे आप ठहरते नहीं। अभी burqa का फायदा उठाना चाह रहे हैं आप, क्या करोगे burqa का फायदा उठाकर? रिगिंग करवाओगे आप, बोगस वोटिंग डलवाओगे आप? भाई मैं कहती हूं आप मुसलमानों को कैसे भी तरक्की के ओर तो लेके नहीं जा सकते आप, उनका फायदा उठाना बंद कर दो आप, ये अच्छा नहीं दिख रहा है। ये burqa का फायदा आप उठाना बंद कर दो पहली बात, क्योंकि हम सिर्फ बुरके के बारे में बात नहीं कर रहे, हम पर्दा के बारे में भी बात कर रहे हैं, फेस मास्क के भी बारे में बात कर रहे हैं, हम सब बात कर रहे हैं कि हम हर वो व्यक्ति जो अपना सूरत को जिसी के भी प्रकार से, पर्दे से या burqa से या मास्क से ढक कर वहां पे आते हैं, कृपया करके वो निकाल के फेस आईडी से चेक कर कर उनसे वोट डलवाइए। से आपको दिक्कत हो रही है तो आपको जानना चाहिए आप देश के विरोध में जा रहे हैं, कोई एक पक्ष में नहीं जा रहे, क्योंकि जिस पक्ष में आप जा रहे हैं, आप समझ रहे हो आप किस मजहब के तरफ बात कर रहे हैं, वो मजहब आज इस प्रकार से रहने की जिम्मेदारी आप ही की थी। पहले उनके पढ़ाई के बारे में सोचो, उनकी नौकरियों के बारे में सोचो, ये मत सोचो। आप सोचने के लिए बहुत मुद्दे हैं मुसलमान भाई बहनों के लिए, उसके बारे में सोचिए आप, इसके बारे में मत सोचिए, क्योंकि देश के विरोध के विरोधी होने के तरह सोच रहे हैं आप, देश के पक्ष और हित में नहीं सोच रहे आप ये बात। धन्यवाद।